नमस्कार बच्चों, मैं Dr.Sunita Kamal, S P C government college Ajmer. देखिए विद्यार्थियों, भारतीय संस्कृति के इतिहास में पिछला वीडियो मैंने आपको कालिदास पर आधारित बताया था। उसमें हमने कालिदास के नाटकों की काव्य की बात की थी। जो काव्यों के बाद में आज जो आपके बारी आती है कालिदास की, उसमें है नाटक। अब हम देखेंगे दूसरे भाग दो में कि नाटक के विषय में कालिदास ने किस प्रकार से क्या बताया था और कालिदास के जो का साहित्य जो था उसकी विशेषताएँ किस प्रकार से थीं। अब आप देखिए कालिदास के जो नाटक थे वो इस प्रकार से थे। उनमें जो पहला नाटक कालिदास का था वो था विक्रमोर्वशीय। आप विद्यार्थी याद रखिएगा, आपके दो नंबर का प्रश्न भी आ सकता है, उनके नाटकों के नाम लिखिए और ब्रीफ में उनका वर्णन कीजिए। चार नंबर का प्रश्न भी आ सकता है और अगर संपूर्ण प्रश्न आएगा तो कालिदास पर निबंध लिखिए, वो आपके बीस नंबर का प्रश्न होगा। अभी हम देखते हैं कालिदास के नाटकों के कौन कौन से उनके नाटक थे। उनमें पहला नाटक है विक्रमोर्वशीय। विक्रमोर्वशीय नाटक का मूल सोर्स जो है, मतलब आप देखिएगा कि हम कुछ भी पढ़ते हैं तो उसके लिए हमको किस पे जाना पड़ता है, हमको उसके लिए उसके सोर्स पर जाना पड़ता है कि हमें कहाँ से मिला। तो हम ये बता सकते हैं कि कालिदास का जो नाटक है इसका जो मूल सोर्स है वो ऋग्वेद, शतपथ ब्राह्मण और मत्स्य पुराण इसमें वर्णित है। इसमें पुरूरवा और उर्वशी की प्रेम कथा है। विक्रमोर्वशीय में पुरूरवा और उर्वशी की प्रेम कथा है। यही पुरूरवा और उर्वशी नाटक के नायक और नायिका है। पुरूरवा का देवलोक की अप्सरा उर्वशी से प्रेम होना, निषिद्ध वन में जाने से उर्वशी का लता बन जाना और पुरूरवा का उसके वियोग में पागल होकर इधर उधर भटकना, ये बड़ा ही बहुत ही सौंदर्य से परिपूर्ण नाटक का चित्रण, मार्मिक चित्रण इस, इस इसमें विक्रमोर्वशीय में किया गया है कि अंत में दोनों का पुनर्मिलन होना बताया गया है। अब दूसरा जो नाटक है वो है, उसका नाम है मालविकाग्निमित्रम। ये एक ऐतिहासिक नाटक है। इसमें कितने अंक हैं? इसमें पांच अंक हैं। इसमें शुंग वंश, जो प्राचीन भारत के इतिहास में हम शुंग वंश पढ़ते हैं, शुंग वंशी राजा अग्निमित्र और उसकी रानी इरावती की परिचारिका मालविका की प्रेम कथा का वर्णन है। मालविका अपने सौंदर्य से अग्निमित्र का हृदय जीत लेती है और रानी इरावती को जब उसके प्रेम का पता लगता है तो वह मालविका को कारावास में बंद करवा देता है। अंत में यह मालूम होने पर मालविका भी राजकुमारी है, तब अग्निमित्र से उसका विवाह हो जाता है। अब आप देखिए कि नाट्य कला की दृष्टि से मालविकाग्निमित्र एक अत्यंत ही सुंदर रचना है और इसके जो डायलॉग संवाद हैं वह भी बहुत ही आकर्षक और हृदय को छूने वाले। अब इसके बाद तीसरा जो नाटक है, बड़ा ही प्रसिद्ध नाटक है, अभिज्ञान शाकुंतलम।
कालिदास का ये नाटक संस्कृत, समस्त संस्कृत साहित्य का उत्कृष्ट नाटक है। इस नाटक की कथा वस्तु के आधार महाभारत और पद्म पुराण के मूलतः वे अंश है इसमें ऋषि विश्वामित्र के तपोभंग, शकुंतला की उत्पत्ति और दुष्यंत से प्रेम और गंधर्व विवाह का वर्णन किया गया है। कालिदास ने इस पौराणिक कथानक के आधार पर सात अंकों में हस्तिनापुर के महाराजा दुष्यंत और शकुंतला के प्रेम वियोग और पुनर्मिलन की कथा का बड़े ही सुंदर तरीके से वर्णन किया गया है। और इस नाटक को मतलब पढ़ने के बाद ऐसा महसूस होता है कि जिसने इस नाटक को नहीं पढ़ा, उसने कोई नाटक नहीं पढ़ा। निसंदेह महाकवि कालिदास की साहित्यिक विरासत अमूल्य और महान है। यही कारण है कि महाकाव्य काल, कवि कालिदास की गणना विश्व के श्रेष्ठ कवियों में की जाती है। कालिदास के साहित्य की विशेषताएँ, भाषा और छंद की योजना, नीरस विषयों में समरसता। अगर किसी विषय में नीरसता है तो उसमें भी वह ऐसा वर्णन कर डालते हैं कि उसमें वो सहज ही बहुत सरल और समरस, समरसता उसके अंदर झलकती है। रूपक और उपमाओं का प्रयोग दे दे करके बताया गया है और प्रकृति के साथ तादात्म्य और मानवीय भावनाओं का बड़ा ही अनुपम वर्णन किया है, सौंदर्य का वर्णन किया है। इस प्रकार कालिदास संस्कृत साहित्य के महान कवि और नाटककार थे। धन्यवाद।